इस वीडियो में बात करेंगे Motilal Oswal demat account open करते हैं तो आपको यहाँ पर कौन कौन से चार्जेस लगने वाले हैं। साथ में बात करेंगे इनके अकाउंट ओपनिंग चार्जेस के बारे में, एमसी चार्जेस आपको क्या लगने वाला है, इसके ब्रोकरेज चार्जेस में बात की जाए तो डिलीवरी पर आपको क्या चार्जेस लगेगा, इंटरडे पर आपको कौन से चार्जेस लगेंगे। साथ में बात करेंगे इनके हिडन चार्जेस के बारे में और इसमें आपको कौन कौन सी बेनिफिट देखने को मिलेंगे, यानी कि आप कौन कौन सी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कर सकते हैं, वो सारी जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड कराने वाले हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो इनकी साइट पर मेंशन किया गया है कि आप एक ही प्लेटफॉर्म से आप ऑल इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जितनी चाहें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, वो इस वीडियो में हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। बात की जाए ट्रस्ट की तो यहाँ पर करीबन 40 लाख प्लस यहाँ पर इनके कस्टमर जुड़ चुके हैं और इंडस्ट्री की बात की जाए तो इनका जो बिजनेस है वो 35 साल से यहाँ पर चल रहा है। इसके बाद अवार्ड विनिंग है ये अपनी research के लिए और डेडिकेटेड है अपने पर्सनल एडवाइजरी के लिए। नीचे बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको बताया गया है a world of investment opportunities, यानी कि आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। जैसे कि आप बात करें तो यहाँ पर आपको इक्विटी और स्टॉक्स देखने को मिलेंगे, फीचर एंड ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, म्यूचुअल फंड में आप अपना पैसा लगा सकते हैं, कमोडिटी में अपना पैसा लगा सकते हैं। इसके बाद अगर आप आईपीओज करना चाहते हैं तो आप आईपीओज में पैसा लगा सकते हैं, करेंसी में अपना पैसा लगा सकते हैं, यूएस स्टॉक में आप बाई कर सकते हैं, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद बॉन्ड, फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट आपको देखने को मिलेगा, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड आपको देखने को मिलेगा, इंटेलिजेंट एडवाइजरी का पोर्टफोलियो, और इसके बाद आपको फिक्स डिपॉजिट का ऑप्शन भी यहाँ पर ही देखने को मिलेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं इनके ब्रोकरेज चार्जेस के बारे में, क्योंकि इनकी साइट पर ज़्यादा कुछ मेंशन नहीं किया गया है, इसके लिए हम अलग साइट को यूज करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे तो इनके जो प्लान के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड प्लान देखने को मिलेगा। ब्रोकर टाइप की बात की जाए तो आपको यहाँ पर फुल सर्विस ब्रोकर देखने को मिलेगा। अकाउंट ओपनिंग की बात की जाए तो दोस्तों अकाउंट ओपनिंग है जो यहाँ पर आपका बिल्कुल फ्री होने वाला है, यानी कि आपको इस पर कोई चार्जेस नहीं लगेगा। इसके बाद एमसी की बात की जाए तो टोटल आपको तीन सौ रुपये पर ईयर के हिसाब से यानी कि आपको पे करने होंगे। इसके बाद आपका फर्स्ट ईयर है जो बिल्कुल फ्री होने वाला है, यानी कि पहले साल आपको कोई भी पैसा यहाँ पर आपका नहीं जाएगा। इसके बाद बात की जाए डिलीवरी चार्जेस की तो दोस्तों यहाँ पर डिलीवरी चार्जेस में आपको 0.20% के हिसाब से आपको ट्रांजेक्शन वैल्यू पर चार्जेस लगने वाला है। इंटरडे चार्जेस की बात की जाए तो इसमें आपको 0.02% के हिसाब से आपका ट्रांजेक्शन वैल्यू पर चार्जेस मेंशन किया जाएगा। अब बात करते हैं इसके motilal oswal brokerage charges के बारे में, यानी कि आपको ब्रोकरेज फीस क्या लगेगी। इसमें आपको स्टैंडर्ड प्लान के अंदर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन फीस नहीं देनी होती है, यानी कि इसमें आपको स्टैंडर्ड प्लान के लिए सब्सक्रिप्शन फीस है जो आपको जीरो लगता है। इक्विटी डिलीवरी पर आपको जो ट्रांजेक्शन वैल्यू है 0.20% के हिसाब से लगेगी। इक्विटी इंटर है जो आपका 0.20% के हिसाब से है। इसके बाद आप देखेंगे इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो इक्विटी फीचर्स है आपका जो 0.02% के हिसाब से आपका ट्रांजेक्शन वैल्यू लगने वाला है। इक्विटी ऑप्शन की बात की जाए तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी रुपये पर लोट के हिसाब से पड़ने वाला है। कमोडिटी फीचर्स आपको यहाँ पर 0.02% के हिसाब से आपकी ट्रांजेक्शन वैल्यू पर लगने वाला है।
अब यहाँ पर बात की जाए कमोडिटी ऑप्शन की, तो आपको कमोडिटी ऑप्शन पर आपको ट्वेंटी रुपये पर लोट के हिसाब से आपको चार्जेस देखने को मिलेगा। करेंसी फीचर्स की बात की जाए तो करेंसी फीचर्स पर आपको zero point zero two percent के हिसाब से ट्रांजेक्शन वैल्यू पर आपका चार्जेस लगने वाला है। करेंसी ऑप्शन की बात की जाए तो ट्वेंटी रुपये पर लॉट के हिसाब से आपको करेंसी ऑप्शन पर भी देखने को मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पर बता दिया है मैंने, मोतीलाल ओसवाल पर अगर आप ओपनिंग करेंगे अकाउंट तो यहाँ पर टोटली फ्री है। एमसी चार्जेस आपका फर्स्ट ईयर फ्री है, यानी कि इसके बाद आपको तीन सौ रुपये पे करने पड़ते हैं हर साल के हिसाब से। नीचे आप देखेंगे तो मोतीलाल ओसवाल के हिडन चार्जेस के बारे में बात किया गया है। इसके हिडन चार्जेस क्या क्या लगेंगे, जैसे कि सेबी टर्न ओवर की बात की जाए तो सेबी टर्न ओवर आपका दस रुपये पर करोड़ के हिसाब से आपके ऑल सेगमेंट पर यहाँ पर मेंशन किया जाएगा। डीपी चार्जेस की बात की जाए तो डीपी चार्जेस आपका पच्चीस रुपये पर स्क्रैप के हिसाब से ऑन सेल साइड पर लगने वाला है। जीएसटी की बात की जाए तो दोस्तों जीएसटी आपका सभी में अठारह परसेंट यहाँ पर मेंशन किया जाता है। जैसे कि ब्रोकरेज चार्जेस, सेबी चार्जेस या ट्रांजेक्शन चार्जेस आपका जो भी यहाँ पर लगेगा सभी पर अठारह परसेंट जीएसटी ऑल मेंशन किया जाता है। अब यहाँ पर बात करेंगे अकाउंट क्लोजर चार्जेस की। अगर आप यहाँ पर अपना अकाउंट क्लोज करते हैं तो इसके लिए भी आपको चार्जेस देना होता है, जिसके लिए आपको सौ रुपये पे करने होंगे। इसके बाद आप री एक्टिवेशन चार्जेस की बात की जाए तो यानी कि अगर आप दोबारा से अपना रीएक्टिवेशन करते हैं, अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको पचास रुपये यहाँ पर चार्जेस पे करने पड़ेंगे। डीमेटलाइजेशन चार्जेस की बात की जाए तो आपको पचास रुपये पर सर्टिफिकेट के हिसाब से रुपये के पे करने पड़ेंगे। इसके बाद कॉल एंड ट्रेड की बात की जाए तो कॉल एंड ट्रेड चार्जेस आपका यहाँ पर टोटली फ्री है। अगर हम और एप्लीकेशन पर बात करते हैं तो वहाँ पर आपका बीस से पचास रुपये के बीच में कॉल एंड ट्रेड भी यूज किया जाता है। इसके बाद बात करते हैं मोतीलाल ओसवाल ट्रांजेक्शन चार्जेस की, यानी कि आपको यहाँ पर कौन कौन सी फीस लगने वाली है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे इक्विटी डिलीवरी में आपको यहाँ पर zero point zero zero three four zero के परसेंट के हिसाब से एनएससी में आपको ये चार्जेस लगेगा, आपके पर स्टॉक के हिसाब से लगेगा, ठीक है। इंट्राडे की बात की जाए तो इंट्राडे में आपको ये सेम चार्जेस देखने को मिलेगा, यानी कि एनएससी के अंदर आपको पर स्टॉक के हिसाब से यहाँ पर चार्जेस देखने को मिलेगा। इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो इक्विटी फीचर्स में आपको zero point zero zero two percent के हिसाब से एनएससी और बीएसई में ये ट्रांजेक्शन चार्जेस देखने को मिलेगा। इक्विटी ऑप्शन की बात की जाए तो इक्विटी ऑप्शन पर आपको ऑन प्रीमियम है जो आपका zero point zero five three percent के हिसाब से यहाँ पर चार्जेस लगने वाला है। कमोडिटी फीचर्स की बात की जाए तो कमोडिटी फीचर्स पर आपको zero point zero zero two one percent के हिसाब से नॉन एग्री और एग्री में आपको zero point zero zero six percent के हिसाब से चार्जेस लगेगा। और स्पेशल की बात की जाए तो आपको zero point zero zero five percent के हिसाब से स्पेशल पर चार्जेस लगेगा। कमोडिटी ऑप्शन की बात की जाए तो नॉन एग्री में आपको zero point zero five percent के हिसाब से चार्जेस देखने को मिलेगा। करेंसी फीचर्स की बात की जाए तो करेंसी फीचर्स में आपको zero point zero zero nine percent के हिसाब से एनएससी और बीएसई के अंदर आपको zero point zero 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 two two percent के हिसाब से चार्जेस लगेगा बीएसई के अंदर। करेंसी ऑप्शन की बात की जाए तो करेंसी ऑप्शन में आपको जो चार्जेस लगेगा एनएससी की तरफ से वो zero point zero three five percent के हिसाब से एनएससी पर लगेगा। बीएसई पर आपको जो चार्जेस लगेगा वो आपका zero point zero zero one percent के हिसाब से चार्जेस लगेगा। मोतीलाल ओसवाल में आपको एसटीटी और सीटीटी चार्जेस क्या लगने वाला है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
सबसे पहले बात की जाए इक्विटी डिलीवरी पर, तो आपको यहाँ पर इक्विटी डिलीवरी पर आपको 0.1% के हिसाब से बाई और सेल साइड पर, यानी कि दोनों पर यहाँ पर एसटीटी और सीटीटी चार्ज मेंशन किया जाएगा। इक्विटी इंटरडे की बात की जाए तो आपको सेल साइड पर जो चार्जेस लगेगा 0.025% के हिसाब से इक्विटी इंटरडे में आपको सेल साइड पर चार्जेस लगाया जाता है। इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो आपको ये सेल साइड पर चार्जेस लगने वाला है जो कि 0.0125% के हिसाब से चार्जेस लगेगा। ये आपका सेल साइड पर चार्जेस मेंशन किया जाएगा। अब बात करते हैं इक्विटी ऑप्शन पर। इक्विटी ऑप्शन पर आपको सेल साइड पर यानी कि ऑन प्रीमियम पर यहाँ पर चार्जेस लगेगा जो कि है 0.0625% के हिसाब से चार्जेस लगेगा। ये सिर्फ आपको ऑन सेल साइड पर लगता है, बाई साइड पर आपको ये चार्जेस मेंशन नहीं किया जाएगा। कमोडिटी फीचर्स की बात की जाए तो कमोडिटी फीचर है आपका नॉन एग्री पर आपको सेल साइड पर लगेगा जो चार्जेस वो 0.01% के हिसाब से आपको सेल चार्जेस लगेगा नॉन एग्री पर। कमोडिटी ऑप्शन की बात की जाए तो 0.05% ऑन सेल साइड पर लगेगा। करेंसी फीचर और करेंसी ऑप्शन पर आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, यानी कि आपका ये टोटली फ्री देखने को मिलेगा। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों मोतीलाल ओसवाल पर आपको स्टाम्प ड्यूटी चार्जेस क्या लगने वाला है और क्या फीस लगने वाली है। जैसे कि इक्विटी डिलीवरी की बात की जाए तो आपको बाई साइड पर ये आपको यानी कि स्टाम्प ड्यूटी लगेगी 0.01% के हिसाब से, 15% के हिसाब से आपको चार्जेस लगेगा। इक्विटी इंटरडे की बात की जाए तो इक्विटी इंटर पर आपको बाई साइड पर ये चार्जेस लगेगा, यानी कि स्टाम्प चार्ज है वो 0.003% के हिसाब से आपको मेंशन किया जाता है। इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो इक्विटी फीचर्स है जो आपका 0.02% के हिसाब से ऑन बाई साइड पर लगेगा। इक्विटी ऑप्शन पर आपको जो चार्जेस लगेगा 0.003% के हिसाब से आपको बाई साइड पर लगता है, यानी कि आपका जितना भी स्टाम्प ड्यूटी है वो सभी यहाँ पर आपको यानी कि बाई साइड पर लगने वाला है। इक्विटी ऑप्शन में आपको जो चार्जेस लगेगा 0.003% के हिसाब से बाई साइड पर लगने वाला है। कमोडिटी फीचर पर आपको 0.002% के हिसाब से लगेगा। कमोडिटी ऑप्शन पर आपको ये चार्जेस 0.003% के हिसाब से लगेगा। करेंसी फीचर्स के अंदर आपको ये चार्जेस 0.001% के हिसाब से बाई साइड पर लगने वाला है। अगर बात करें हम करेंसी ऑप्शन की, तो करेंसी ऑप्शन के अंदर आपको ऑन बाई साइड पर जो चार्जेस लगेगा वो 0.001% के हिसाब से चार्जेस मेंशन किया जाएगा। नीचे बात कर लेते हैं इसके प्लेज और अनप्लेज के बारे में, यानी कि इन पर क्या चार्जेस लगेगा। अगर आप प्लेज करेक्शन यहाँ पर चार्जेस की बात की जाए तो आपको पैंतीस रुपये पर रिक्वेस्ट के हिसाब से चार्जेस लगेगा और 0.02% की जो वैल्यू है जो आपका यानी कि हायर है वो पैंतीस रुपये और लोअर की बात की जाए तो 0.02% के हिसाब से चार्जेस लगेगा। प्लेज इन्वोकेशन की बात की जाए तो प्लेज इन्वोकेशन चार्जेस है जो आपका पैंतीस रुपये हाई वैल्यू और 0.02% के हिसाब से लोअर वैल्यू पर आपका चार्जेस लगेगा। इंटरेस्ट मार्जिन ट्रेडिंग की बात की जाए तो आपको 0.05% के हिसाब से पर डे पर ये यहाँ पर मार्जिन ट्रेडिंग देखने को मिलेगा। दोस्तों ये थे सारे यानी कि मोतीलाल ओसवाल के जितने भी चार्जेस हैं वो यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको कोई दिक्कत आई हो तो आप मुझे comment बॉक्स में comment कर दीजिएगा, उसके बारे में मैं आपको डिटेल से और वीडियो में बता दूंगा। चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।